तो गैस यदि आप राइगार से बिलॉंग करते हैं तो यह वीडियो आपके लिए है अचानक आपका प्लान बना कि आज कहीं घूमने चलते हैं यहां दोस्तों आज मैं हूँ राइगार रिल्वे स्टेशन में और मुझे जाना है ब्रिजराज नगर और ब्रिजराज नगर से थोड़ी दूरी पर रामचंडी मंदीर है जो की काफी अच्छा लोकेशन है यदि आप सुबा उठे और अचानक सोच रहे हो कि आज कहीं घूमने जाना था तो बिल्कुल तयार हो जाईए चुबा 10 बजे तितलागर ट्रेन आती है और ब्रिजराज नगर के लिए निकलती है तो आज हम देखेंगे माता रामचंडी मंदीर दर्शन करेंगे वीडियो पर बने रहिएगा तो चलिए चलते हैं तितलागर गाड़ी यहां पर पहुंच चुके है राइगार रिवेस्टेस है और आप ही लेट हुई आज बज रहे हैं क्यारा तो चलिए चड़ते हैं फैनली हम ट्रेन पर हैं और यहां पर सीट का कोई उसू नहीं है खाली है और कुछ इस तरह का व्यूँ है जितलागर लोकल ट्रेन चलते हैं और देखते हैं आगे की व्यूँ को हम ब्रिजराजनगर पहुँच चुके हैं और ट्रेन काफी लेट हो गई अभी समय हुआ है साड़े बारा बज रहे हैं साथ्यों इस रेलवे स्टेशन से माता राम चंडी का मंदिर की दूरी लगभग यहां से चार किलो मीटर है तो यार आज काफी धूफ है और यह स्टेशन का देख सकते हैं कुछ इस तरह से व्यूँ है और भाई जी का कहना है कि आउटर में तो बहुत टाइम तक रुपती है ट्रेन लेकिन जब इस स्टेशन के पारी आती है तो तूरंत निकल जाती है तो यहां पर हमारी बॉटल खाली हो गए थी यहां से हम पानी भर लेते हैं इस स्टेशन के बाहर का कुछ इस तरह से व्यूँ मंदिर है हमको जाना है सीधा इधर प्यारा सा मार्केट कपड़ों पर की दुकान लगी हुई है जस मार्केशन से बाहर आएंगे कुछ इस तरह का मार्केट आपको दिखाई देगा यह चौक है चौक से हमको लेप टेकी और जाना पड़ेगा उस मंदिर तक पहुंचने के लिए आटो तो जाती है बठ हम लोग यंग बैच है पाइदल चलने जाएंगे तो मैं आपको यह मंदिर दिखाई पड़ेगा तो फाइनली हम उस इस्थान पर पहुंच गया है और यह मंदिर का बाहर का कुछ इस तरह भी है रोड कापी अच्छा खासा है बढ़िया से ब बड़ा सा गेट हला कि अभी यह पाढ़ के ऊपर हम है नीचे की और जाना पड़े लगा संदर आए का ही राइट साइड में चोटा सा गाडन है जो कि अभी बन रहा है नो निर्मित है बच्चों के लिए जुलावकर अलग रहा है और हम चलेंगे नीचे की और क्या लिखा कि इस यहां पर भव्या जो ब्यूप्इंट की तरह यहां पर लिखा है मा राम चन्डी मंदिर हाला कि हम उडिया नहीं समझते हैं बट ऐसा प्रतीत हो रहा है लिखा है योगा मा राम गया है हम नीचे की और जा रहे हैं जो कि बताया जा रहा है कि नीचे में माता जी विराजमान है यह पाहड है पाहड से हम नदी की और चलेंगे और यह सीड़ी बना हुआ है यह च्छावनी भी है च्छावनी के माध्यम से हम सीड़ी सीड़ी के माध्यम से हम नीचे चलेंग उपर से हम इस रास्ते से नीचे की और आये हैं और ये प्लेस से और जस्ट हम पहाड की नीचे पहुँच चुके हैं जो की नदी से जुड़ा हुआ है और आगे हम चलते हैं और ये माता जी तुसी गुफा में विराजमान है हम पूजा करें इससे पहले की पानीवानी से पैर दो लेते हैं यहां पे छोटा सा पचड़ी जासे बना हुआ है आओ तो खत्रा है यहां पर पर यहां पर यहां पर ना आए यहां पर काई गड़ा हो सकता है यह मंदीर है और यह नदी है और यह नदी के जैस्टिकी नारे यह मंदीर बना हुआ है यह चोटा सा पचड़ी है जो की दालोगर यहां पर हाथ पैर धो रहे हैं हाथ पैर धो लिए जी असोग भाई बहुत बढ़ी है लगा पानी अगम ठंडा है और बहुत रिल्लैक्स लगा है यहां पर चलिए साथियो अब माता जी का दर्शन करते हैं जै माता दी तो यहां पर असोग भाई है कुछ जानकारी देना चाहा रहे हैं जब भी आप यहां आते हैं तो आपको जहां भी आप नारेल लेते हैं पुजा के समान लेते हैं हां पर यह दंडी दिया जाता है दंडी इसलिए कि यहां पर बंदर बहुत ज्यादा है उनको भगाने के लिए अपनी सुरक्षा करने के लिए धार कि यह उतना भी प्रभाल डंडी नहीं है कि बाबाल लूंग जो होते हैं साथियों इधर भी कॉंप्लिक्स है और यह धरम साला है जैसे लग रहा है खूला प्लेश है यह प्रांगण है यहां पर एक और मंदीर है जो कि सीव जी का मंदीर है उधर जो यज्य करने के लिए पुंड़ होता है वो है चलिए आपको मंदीर के दृष्षा को दिखाते हैं सकते हैं तो सथोटा की वीडियों अबस इतना ही आई होप यह वीडिवाप को पसंद आया होगा यह पसंद आया होगा तो ला Beginning to हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्स्राइब कर दीजेगा चलिए मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तक लिए जय हिन वंदे मात्रा